बिहार सरकार जमीन संबंधी मामलों को लेकर बिहार में आई दिन कई आप राधिक खटनाव की जयानकारी भी सामनी आती रही है यही कारण है कि बिहार सरकार जमीन संबंधी मामलों के निपचारे की विवस्था को लगातार बदलने का काम करती रही है इसी कड़ी में अब एक बार फिर से जमीन दाखिल खारिश की विवस्था को बदलने का निर्ने लिया गया है यानि कि अब आपके जमीन की दाखिल खारिश का काम बदलेवे विवस्था की तहत होगा क्योंकि अब बिहार सरकार राजस्व अधिकारियों का अधिकार छेत्र बड़ा करने जा रही है जिसके तहट अब अचल अधिकारियों के साथ साथ खारच करने का अधिकार राजस्व अधिकारियों को भी देने पर विजार्वे मर्ष किया जा रहा है जानकारों की माने तो बिहार में दाखल खारिज यानी म्योटेशन को लेकर यह नई विवस्था जल्द ही लागू कर दी जाएगी क्योंकि यह बात खुद राजस्व एवं भूमी सुधार्वभाग के मंत्री राम सूरत राएने कही है जो कि उन्होंने एक डेवलाप्मेंट प्रोग्राम के दोरान की इस बावत मंत्री ने आगे यह भी कहा कि हम अब राजस्व अधिकारियों का कारे छेतर बढ़ाने जा रहे हैं वहीं राजस्व और भूमी सुधार्वभाग के अपर मुख्य सच्छिव विवेक कुमार सिंग की अगर हम माने तो राजस्व अधिकारी विभाग की पूरी जानकारी रखने की बात उन्हाने कही है जानकारी नहीं रहेगी तो दलाल के फेरे में फसेंगे विभार और काम से भी छवी बनती रही है हाला कि अपतक जो जानकारी निकल करके सामने आई है उसके अनुसार राजस्व अधिकारीयों को जाती आवास और आई प्रमान पत्र जारी करने का अधिकार देने का फैसला पहले ही लिया जा चुका था और सभी अधिकारियों को अपने डोंगल से काम करने का अधिकार होगा इसको लेकर नया डोंगल बनवाया जा रहा है सभी राजस्व अधिकारियों को वाहन की सुरधा भी दी जाएगी इसको लेकर मंत्री राम सुरत राय ने कहा है कि अंचुल अधिकारी के पास पहले से ही काफी ज्यादा दाइत्व है इसलिए उनके काम को अब अधिकारी के पास अधिकरित किया जाएगा हाला कि अंचुल अधिकारी के कुछ और अधिकार कम होंगे जो राजस्व अधिकारी के कारिच शेतर में जुड़ जाएंगे आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि नए राजस्व अधिकारियों की पहली पोस्टिंग कर्मचारी के रूप में होगी यह काम उन्हें 3-6 महीने तक करना होगा इस दौरान उन्हें अमानत, दाखिल खारिच, बतवारा, LPC, लगान वसूली आदी का काम सीखना होगा अमीन से उन्हें जमीन की मापी का काम सीखना है यह वेभारिक प्रसेक्षन का हिस्सा होगा इसके बाद ही उनकी तैनाती राजस्व अधिकारी के रूप में होगी अधिकारियों का प्रसेक्षन 25 नवंबर से एक महीने तक चलेगा इसके अलावा राजस्व अधिकारियों के पुराने बैच को अब अंचल अधिकारी में प्रोनती भी दी जाएगी राजस्व सरकार को 566 राजस्व अधिकारियों के साथ साथ 1764 नियमित अमीन न्युक्ती प्रोक्रिया के बाद मिल चुके हैं इस महीने 868 विभाग को 4400 राजस्व कैमशारी मिल जाएंगे जिसके बाद अब बिहार सरकार के इस नए विवस्था किते हैं बिहार में जमीनों के दाखिल खारिच मामले के जल्द से जल्द निप्टारे को लेकर सहूलियत होगी साथी दो-दो विभागों के पास काम होने के कारण इस मामले में पारदर्शिता आने की भीमीद जिताई जा रही है क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि जमीन विवाद को लेकर तनाव के सती परिवारों के बीच बनी हुई है इतना ही नहीं सरकारी कारियालियों में भी काम फसे होने की कारण आम नागरिकों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता था लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि दाखिल खारिच के निप्टारे को लेकर बिहार में नई विवस्था लागू होने की उमीद जिताई जा रही है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद